हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ Tecno की तरफ से एक बहुत ही ज़्यादा बढ़िया budget Mobile Tecno का स्पार्क 7T, जो लेटेस्ट लॉन्च कर दिया Tecno ने इंडिया के अंदर। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं इस Mobile की Unboxing करके आपको बताऊंगा कि इसके अंदर क्या-क्या कमियां हैं, क्या-क्या अच्छाइयाँ हैं, आपको इसको लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। बॉक्स आपको इसका कुछ इस तरीके से मिल जाता है। पीछे की तरफ ये सारी स्पेक्स दी गई हैं, आप पढ़ सकते हैं। बाकी इसके बॉक्स के ऊपर रेट लिखा हुआ मिलता है ग्यारह हज़ार का, लेकिन इसकी कीमत है नौ हज़ार। ये आपको नौ हज़ार में, नाइन थाउजेंड में ऑनलाइन मिल जाएगा। चलिए देखते हैं नौ हज़ार में इसके साथ क्या-क्या दिया गया है। तो दोस्तों, जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं, सबसे पहले मिलता है Mobile. डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। इसके बाद आपको ये कवर दिया गया है, जिसकी क्वालिटी आपको बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मिलती है। अक्सर ऐसे कवर्स आपको देखने को नहीं मिलते, सिंपल ही मिलते हैं। कुछ यूज़र मैनुअल के बाद मिल जाती है ये वाइट कलर में डेटा केबल, जिसकी लेंथ और क्वालिटी दोनों अच्छी हैं। लेकिन एक छोटी कमी ये है, इसके साथ आपको USB to micro USB cable दी गई है। टाइप सी केबल इसके साथ आपको नहीं मिलती, जो कि होनी चाहिए थी। आजकल सभी के साथ टाइप सी केबल ही आती हैं। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर, जिसके अंदर आपको आउटपुट मिलता है फाइव वोल्ट टू एम्पियर का। तो ये सिंपल सा दस वाट का चार्जर है। फास्ट चार्जर तो इसके साथ आपको नहीं दिया गया, सिंपल दस वाट का ही मिलता है। अगर अट्ठारह वाट का फास्ट चार्जर होता तो काफ़ी बढ़िया रहता। तो दोस्तों, ये सारा सामान आपको मिलता है Tecno के स्पार्क 7T के साथ नौ हज़ार में। रेट के हिसाब से देखा जाए तो वैसे बॉक्स के कंटेंट्स आपको नॉर्मल ही दिए गए हैं। टाइप सी केबल होती तो काफ़ी बढ़िया रहता। बाकी कवर बहुत अच्छा दिया गया है, आपको अलग से मार्केट से ख़रीदने की ज़रूरत नहीं है, जो कि अक्सर पड़ जाती है नए स्मार्टफोन लेने के बाद भी, क्योंकि इसके साथ बहुत अच्छा कवर दिया गया है। बात करें दोस्तों डिज़ाइन के बारे में, तो डिज़ाइन तो इस Mobile के अंदर आपको सबसे ज़्यादा बेस्ट मिल जाता है इस रेंज के अंदर। दोस्तों, ग्रे कलर और Black Colour के कॉम्बिनेशन के साथ आपको कैमरे का जो मॉड्यूल मिलता है गोल्डन कलर का, ये बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगता है। अब तक हमने Tecno के जितने भी स्मार्टफोन्स देखे हैं उनके अंदर आपको नॉर्मल ब्लू टाइप का ही कलर मिलता है, इतना ज़्यादा अच्छा डिज़ाइन नहीं मिलता, लेकिन इसके अंदर आपको डिज़ाइन बहुत ही ज़्यादा इंप्रूव्ड दिया गया है। हार्ड प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन है तो स्क्रैचेस भी बहुत कम आते हैं। लाइनिंग्स भी दी गई हैं नीचे की तरफ, बड़ी स्पार्क की ब्रांडिंग भी मिल जाती है। पीछे की तरफ इसमें आपको कुछ इस तरीके के डिज़ाइन में दो कैमरे दिए गए हैं, जिसमें मेन कैमरा पहला अड़तालीस मेगापिक्सल का है, दूसरा दो मेगापिक्सल का, फ्रंट कैमरा है दोस्तों इसका आठ मेगापिक्सल का। दोस्तों, कैमरे की जो परफॉर्मेंस है वो आपको रेट के हिसाब से इसके अंदर नॉर्मल दी गई है। फिंगरप्रिंट स्कैनर इसके अंदर आपको मिल जाता है बैक पैनल पे बीच में, कैमरे के बराबर में, तो ये खूबी दी गई है। इसके अलावा दोस्तों आप देख सकते हैं कंप्लीट डिज़ाइन। आपको इसका डिज़ाइन कैसा लगा ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। यूजुअली दोस्तों इस रेंज के आसपास आपको आठ नौ हज़ार में इतना ज़्यादा अच्छे डिज़ाइन देखने को नहीं मिलते स्मार्टफोन्स के अंदर, लेकिन पर्सनली दोस्तों अभी की मार्केट में जो अभी स्मार्टफोन्स आपको मिल रहे हैं आठ नौ हज़ार के budget में, उनमें मुझे पर्सनली इसका डिज़ाइन सबसे ज़्यादा बेस्ट लगा। पहले रियलमी सी इलेवन जो पहले लॉन्च हुआ था रियलमी का, उसका डिज़ाइन कुछ इस तरीके का आपको मिलता था, उसका डिज़ाइन भी बहुत ज़्यादा बढ़िया था budget रेंज के अंदर। बाकी अब मुझे इसका सबसे ज़्यादा बेस्ट लगा डिज़ाइन। डिस्प्ले इसके अंदर आपको मिल जाती है साढ़े छः इंच के आसपास, सिक्स पॉइंट फाइव इंच की, जो कि एक I P S H D plus display है। बाकी दोस्तों इसके अंदर आपको यूज़र इंटरफेस कुछ इस तरीके से दिया गया है। आप ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। नीचे की तरफ एक शॉर्टकट भी दिया गया है जिससे आप अपना ऐप ड्रॉअर एक्सेस कर सकते हैं। तो यूज़र इंटरफेस मुझे इसका नॉर्मल ही लगा। बाकी आपकी पसंद की बात है कि Tecno के स्मार्टफोन्स आपको यूज़ करने में अंदर से कैसे लगते हैं, ये आपकी पसंद की ही बात है। बाकी दोस्तों इसकी जो डिस्प्ले की क्वालिटी है वो एक्चुअल में कैसी है मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ, बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके। तो डिज़ाइन जो है वो तो आपको मिलता है नॉच वाला, तो अगर पंच होल कैमरा होता तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया रहता क्योंकि ये डिज़ाइन थोड़ा ओल्ड हो गया। पंच होल कैमरा और ज़्यादा लेटेस्ट है। एजिस बेजल्स आपको नॉर्मल दिए गए हैं। बाकी दोस्तों जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है डिस्प्ले की क्वालिटी, वो तो इसके अंदर आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। डिस्प्ले की ब्राइटनेस भी अच्छी है और कलर्स भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया दिए गए हैं। तो डिस्प्ले की क्वालिटी को लेकर इसके अंदर आपको दिक्कत नहीं होगी। साइज़ भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिया गया है साढ़े छः इंच का, बस आपको डिज़ाइन नॉर्मल मिल जाता है। कलर्स और ब्राइटनेस दोनों ही काफ़ी ज़्यादा अच्छे दिए गए हैं इसके अंदर। तो रेट के हिसाब से देखा जाए तो डिस्प्ले इसके अंदर आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छी ही मिल जाती है। इसके अलावा दोस्तों दूसरे एंगल से भी मैं आपको इसका डिज़ाइन दिखा देता हूँ। आप देख सकते हैं नीचे की तरफ कुछ इस तरीके से थोड़ी बड़ी लाइनिंग्स दी गई हैं, उससे ऊपर छोटी-छोटी मिल जाती हैं और फिर आपको कैमरे का गोल्डन कलर में मॉड्यूल मिल जाता है जो काफ़ी ज़्यादा यूनिक लगता है। बाकी दोस्तों इसके अंदर आपको डिज़ाइन की क्वालिटी भी काफ़ी बढ़िया दी गई है। स्क्रैचेस बहुत कम आएंगे इसके बैक पैनल पे अगर आप इसको बिना कवर के भी यूज़ करते हैं। बाकी मैं आपको कवर लगा के भी इसका दिखा देता हूँ, जिसके साथ बॉक्स में कवर दिया गया है वो कैसा लगता है इस पर लगकर। बाकी लेफ्ट साइड पर आपको सिम की ट्रे दी गई है। सिम की ट्रे ऐसी मिल जाती है जिसके अंदर आप दो सिम कार्ड और एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ एक साथ लगा सकते हैं। ये खूब इसके अंदर आपको दी गई है। साइडों से जो इसकी बिल्ड क्वालिटी है वो भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। बिल्ड क्वालिटी वाइज मुझे ये Mobile थोड़ा सा बेटर लगा। इन हैंड फील इसकी काफ़ी प्रीमियम लगती है। नीचे की तरफ आपको charging port, mic, headphone jack मिल जाता है। राइट साइड पर वॉल्यूम के बटन्स और पावर का बटन है। बटन्स भी अच्छे दिए गए हैं। ऊपर से देखेंगे तो प्लेन डिज़ाइन है। अगर नॉइस कैंसिलेशन माइक होता तो काफ़ी बढ़िया रहता। दोस्तों आप देखेंगे तो इसमें आपको स्पीकर कहीं नहीं दिया गया। इसका जो कॉलिंग स्पीकर है फ्रंट में, वहीं से आपको दूसरे साउंड सुनने को मिलते हैं। इसके अलावा दोस्तों इसके अंदर आपको 9000 में दी गई है चार जी बी रैम, चौंसठ जी बी के इंटरनल स्टोरेज। चलिए चलते हैं सेटिंग्स के अंदर, मैं आपको दिखा देता हूँ कितनी स्टोरेज इसके अंदर आपको फ्री दी गई है। तो इसके अंदर आपको तकरीबन मिल जाती है इक्यावन बावन जी बी के आसपास, फिफ्टी वन या फिफ्टी टू जी बी आपको फ्री दी गई है तकरीबन। तो दोस्तों स्टोरेज तो इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छी फ्री मिल जाती है। इसके अलावा इसके अंदर आपको एंड्रॉयड का लेटेस्ट वर्जन मिल जाता है, एंड्रॉयड 11। ये खूबी भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है।
बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में, तो बैटरी इसके अंदर आपको दी गई है छः हज़ार एम एच की। एक दिन का बैटरी बैकअप इसके अंदर आपको आराम से मिल जाता है। बैटरी को लेकर ये Mobile काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। चार्जर वैसे नॉर्मल दिया गया है, अगर फास्ट होता तो चार्जिंग में और कम टाइम लगता। तो चार्जिंग तो इसके अंदर आपको नॉर्मल देखने को मिलती है स्पीड। बाकी दोस्तों बैटरी बैकअप इसके अंदर आपको काफ़ी ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है, एक दिन से ज़्यादा ही मिल जाएगा नॉर्मल यूज़ के अंदर। इसके अलावा दोस्तों इसके अंदर आपको प्रोसेसर मिलता है मीडियाटेक का जी थर्टी फाइव। तो अगर आप एक थोड़े बहुत हैवी यूज़र हैं तो परफॉर्मेंस को लेकर इसमें आपको दिक्कत नहीं होगी। बाकी अगर आपको प्रोसेसर की वजह से ही Mobile लेना है तो वैसे दस हज़ार के budget में, साढ़े नौ हज़ार के budget में और दूसरी कंपनीज़ में ज़्यादा बढ़िया प्रोसेसर भी आपको देखने को मिल जाते हैं। और ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस के लिए तो प्रोसेसर को लेकर इसमें आपको नॉर्मल यूज़ में तो दिक्कत नहीं होगी। बाकी अगर आप एक बहुत ज़्यादा हैवी यूज़र हैं तो आपके लिए और ऑप्शंस भी मिल जाते हैं मार्केट के अंदर। तो दोस्तों ये सारी खूबियाँ कमियाँ हैं Tecno के स्पार्क 7T के अंदर नौ हज़ार में। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़, आपको इसको ख़रीदना चाहिए या फिर नहीं ख़रीदना चाहिए। देखिए परफेक्ट तो कोई सा भी स्मार्टफोन नहीं होता, सबके अंदर कुछ ना कुछ कमियां होती ही हैं। तो मैटर यही करता है कि आपको Tecno पे भरोसा है या फिर नहीं। इसके बाद आपकी जो मेन ज़रूरत की चीज़ है वो इसके अंदर कैसी है। तो दोस्तों देखिए इसके अंदर कुछ सबसे बड़ी खूबियाँ जो हैं जो इसके अंदर आपको बहुत अच्छी मिल जाती हैं। अगर आपको ये खूबियाँ इसकी पसंद आई, आपके लिए चीज़ें मैटर करती हैं, तो आप इस स्मार्टफोन को ले लीजिएगा। देखिए अगर आपको डिज़ाइन बढ़िया चाहिए तो, तो ये आपके लिए बिल्कुल बेस्ट रहेगा। क्वालिटी भी अच्छी है डिज़ाइन की, लुक वाइज भी आपको काफ़ी यूनिक मिल जाता है इसका डिज़ाइन। कलर कॉम्बिनेशन बहुत बढ़िया है, इसके डिज़ाइन के लिए आप इसको खरीद सकते हैं। बैटरी आपको बढ़िया चाहिए तो भी आप ये Mobile ले सकते हैं। बैटरी इसके अंदर आपको बहुत अच्छी दी गई है। रैम और स्टोरेज आपको अच्छी चाहिए तो ये तीसरी खूबी है इसकी, जिसकी वजह से आप इसको खरीद सकते हैं। और दोस्तों चौथी खूबी है इसकी डिस्प्ले। डिस्प्ले की क्वालिटी वैसे इसके अंदर आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छी ही मिल जाती है। बाकी इसको कवर लगा के भी मैं दिखा देता हूँ, इसके साथ जो कवर दिया गया है वो लुक वाइज इसका कैसा लगता है। आपको बाहर से ख़रीदने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि नॉर्मल क्वालिटी का कवर नहीं दिया गया, हार्ड प्लास्टिक के टाइप का कवर मिल जाता है जो काफ़ी अच्छा लगता है। तो दोस्तों अगर आपको कैमरे की वजह से Mobile लेना है इसके अलावा तो नॉर्मल यूज़ के अंदर आपको दिक्कत नहीं होगी। बाकी अगर आपको कैमरे की वजह से ही Mobile लेना है तो आप कोई और सा स्मार्टफोन भी देख सकते हैं। और दोस्तों अगर आपको प्रोसेसर बहुत ज़्यादा बढ़िया चाहिए तो भी आप कोई और सा स्मार्टफोन देख सकते हैं इस budget के अंदर, और ज़्यादा बढ़िया ऑप्शंस आपको देखने को मिल जाते हैं। तो प्रोसेसर में और कैमरे को लेकर ये मुझे नॉर्मल लगा इसकी कीमत को देखते हुए। बाकी दो दोस्तों चार चीज़ इसके अंदर बहुत ज़्यादा बढ़िया हैं। डिज़ाइन बिल्कुल बेस्ट है, रैम और स्टोरेज अच्छी दी गई है, बैटरी बहुत बढ़िया मिल जाती है और दोस्तों इसके अंदर आपको डिस्प्ले की क्वालिटी काफ़ी अच्छी दी गई है इसकी कीमत के हिसाब से। फिर भी 9000 में फीचर्स इसके अंदर आपको काफ़ी ज़्यादा बढ़िया ही दिए गए हैं। पर्सनली मुझे ये Mobile बहुत ज़्यादा पसंद आया, इसका डिज़ाइन काफ़ी यूनिक है, इस वजह से ये मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। आप बताइएगा फिर भी कमेंट करके आपको ये कैसा लगा, ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन है उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि नए वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। अगर आपको इसका कंपैरिजन देखना है किसी और स्मार्टफोन के साथ अपने पसंद के तो वो चीज़ भी कमेंट कर दिएगा, मैं पूरी कोशिश करूंगा आपकी पसंद की वीडियो जल्दी लेकर आने की। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।